बना दिया रास्ता। आप कॉलेज के बाहर तक जब तक जाओगे आप देख रहे होगे आपका हाईएस्ट पैकेज होगा।
अब मैंने रास्ता आपको
आपको बता दिया, पर हजार में से एक ही बंदा होगा, और मैं तो चाहता हूँ एक ना हो यार, ठीक है। मैं क्योंकि पूरे इंडिया को थोड़ा ना बता रहे हम ये रास्ता, और कोई क्रिएटर आपको नहीं बताएगा। क्यों बताएं यार, ये, ये वो पत्ता है जो कि क्रिएटर्स ने खुद 3-4 साल मेहनत करके कराया, समझ रहे हो। क्योंकि बैक इन 2015-16 मुझे नहीं पता था कि ऐसा कुछ रास्ता एग्जिस्ट करता होगा, और मुझे छोड़ो बाकी किसी क्रिएटर को नहीं पता होगा कि ऐसा कोई रास्ता एग्जिस्ट करता है। यस और नो? अगर कोई कॉमेडियन है वो कॉमेडी कर रहा है क्योंकि उसे कॉमेडी पसंद। अब दोबारा उस चीज पे आते हैं कि मान लो तुम्हें इंडिया का सबसे बड़ा रेस्टोरेंट खोलना है, तो तुम्हारा पहला स्टेप क्या होना चाहिए? तुम्हारे जेब में चवन्नी रुपीज नहीं है, तुम्हारे जेब में 1 रुपया नहीं है, क्या करें? इंडिया का सबसे बड़ा रेस्टोरेंट कैसे खोलें? क्या मैंने बोला था step number 1 social media? Explore नहीं करेंगे हम, सोशल मीडिया चलाएंगे। अब सोशल मीडिया से आपके दिमाग में कुछ ऐसा आ रहा होगा कि मैं ठेला खोल लूंगा, हाँ या ना, मैं ठेला खोल लूंगा और उस ठेले के वीडियो सोशल मीडिया पे डालूंगा, यूट्यूब पे डालूंगा, इंस्टाग्राम पे डालूंगा, ऐसा कुछ दिमाग में आ रहा है, और वहां से मेरा ठेला फेमस हो जाएगा। और वो ठेला जब फेमस हो जाएगा तो मेरे से बहुत सारे लोग ऑमलेट खाने आएंगे, और वो सौ-सौ रुपए का ऑमलेट जोड़ जोड़ के मैं एक दिन बहुत बड़ा आदमी बन जाएगा। एक रास्ता है, ये एक रास्ता है, बहुत सही रास्ता है, पर इससे बेटर रास्ता अवेलेबल है। क्या हम जाने, एक्सप्लोर करें उसे? मैंने कहा यस। स्टेप नंबर 1, आप सोशल मीडिया पे अपना पेज खोलोगे। मान लो तुम्हें सबसे बड़ा रेस्टोरेंट खोलना है तो मैं उसका नाम दे दूं Bada Restaurant, मतलब ये नाम नहीं दोगे तुम, पर यहाँ पे फॉर रेफरेंस मैंने Bada Restaurant नाम दे दिया। यूट्यूब और इंस्टाग्राम पेज, फेसबुक पेज, हर एक का मैंने ये नाम दे दिया। अब मुझे बताओ क्या तुम्हारे पास चवन्नी है? तो तुम्हारे पास चवन्नी नहीं है तो पिछले पेज का ठेला तो तुम खोल ही नहीं सकते थे। क्या मैं बोल सकता हूँ ये प्लान तो यहीं फ्लॉप हो गया, क्योंकि ठेला खोलने के पास पैसे नहीं है तुम्हारे पास, राइट? मम्मी पापा पैसे देंगे नहीं और ना हम लेने वाले उनसे। मैंने कहा Bada Restaurant खोलना है हमें, क्या करें? सोशल मीडिया पे क्या अकाउंट बनाने का पैसा लगता है? नहीं लगता है, गूगल अकाउंट लगता है। अब मैंने कहा मेरे पास मोबाइल है, अगर तुम ये क्लास देख रहे हो तो मोबाइल या कुछ ऐसी चीज तो पक्का है तुम्हारे पास जिसमें कैमरा हो, राइट? एक फेमस कोट है यार, ये भूल गया किसका है, उसने लिखा था कि मैं ट्रेंड बनाता नहीं हूं, मैं ट्रेंड पकड़ लेता हूं और उसके बाद उसको एक्सप्लॉइट करता हूं। मैं ट्रेंड बनाता नहीं हूं, मैं ट्रेंड पकड़ लेता हूं और उसके बाद उसे एक्सप्लॉइट करता हूं। आप सोशल मीडिया पे एक दो दिन ये देखोगे कि यार चल क्या रहा है, अच्छा यूट्यूब के ऊपर जो खाना बना रहे हैं लोग वो क्या दे रहे हैं, इंस्टाग्राम पे कौन सी फूड की क्लिप्स चल रही हैं, अच्छा लोग बस ये देखना चाहते हैं कि यार जल्दी से खाना बना कैसे, उन्हें पूरा 15 मिनट का नहीं देखना, उन्हें 40 सेकंड से 1 मिनट के अंदर ये देखना है कि इसके अंदर ये डला, ये डला, ये डला, क्लिप्स एकदम से ऊपर सी आती जाए और लास्ट में ये तड़ा खाना रेडी है। मैंने कहा तुम दूसरों के रेस्टोरेंट में जाओ, क्या मैं बोलूं तुम दूसरों के रेस्टोरेंट में जाओ और उनके खाने को अपने चैनल पे कवर करो, राइट? कि यार ये देखो, हाँ देख लिया मैंने, मत बाकी ले जाओ और कुछ नहीं खाऊंगा।
मेरी क्लास चल रही है माता, में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, अभी Bada Restaurant खोल रहा हूँ मैं अभी, अभी डिस्टर्ब नहीं करना मेरे को कोई। मैंने कहा मेरे पास, मैं कवर करूंगा उनके डिशेस को कि ये देखो यार पंजाबी, पंजाबी के अंदर ये 5 डिश भाई साहब, और मैं उन चीजों को कवर करूंगा। फिर मैं एक दिन जाऊंगा, मैं देखूंगा अच्छा भाई राजस्थान की ये टॉप 5 डिश इस रेस्टोरेंट में मिलती हैं, क्या मैं ये चीज कर सकता हूँ? क्या मैं ये जा सकता हूँ, ओहो फलाना सड़क पे ये ऑमलेट इतना बढ़िया बना सकता है, और क्या मैं बोल सकता हूँ उसकी व्यूअरशिप भी स्ट्रांग होगी। आप 10 लाख लोगों तक पहुंच सकते हो, आप फर्स्ट डे पे नहीं पहुंचोगे जनाब, पर ये थंब रूल बना लो, अगर आपने 50 वीडियो नहीं बनाए हैं उससे पहले तो कुछ एक्सपेक्ट भी मत करना। आज के दिन इतना कंपटीशन है कि मिनिमम 50 वीडियोस, और 50 वीडियोस विद क्रिएटिव, विद आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड, कि आप कितना ऑनलाइन को खोद सकते हो कि क्या आज के दिन ट्रेंड चल रहा है, उस चीज को आप पकड़ पाओ। क्या चीज समझ पा रही है? एक छोटा सा थंबनेल दूं, थंब रूल, 4 साल में अगर आप 500 प्लस वीडियो डाल देते हो, there is a good probability आपको प्लेसमेंट नहीं उठानी पड़ेगी। क्योंकि मैं ये नहीं कह रहा आप एडसेंस से उतना रेवेन्यू जनरेट कर लोगे, नहीं नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि ऐसा हो सकता है कि आप 500 वीडियो डालने के बाद कुछ इतना बड़ा सोशल मीडिया आपके पास हो कि कल को रेस्टोरेंट्स आपको बुलाएं कि यार हम ये भी बनाते हैं, आप आके खाओ तो। अरे हाँ या ना, हम यार ये बनाते हैं, आप आके खाओ तो। अब आप पे सोने पे सुहागा, आपके लिए कंटेंट बन रहा है, आपका पेट भी भर रहा है, और जैसे ही आप बड़े हुए तो आपको उस चीज के लिए पेमेंट भी मिलेगी। तो क्या मैं बोलता हूँ आपके 2 सोर्स ऑफ रेवेन्यू हो गए, पहला आपका यूट्यूब का एडसेंस और दूसरा आपका क्या हो गया, जो वो आपको कमर्शियल्स पे कर रहे होंगे उस पर्टिकुलर खाने को खाने के लिए। तो काफी सारे जो बड़े क्रिएटर्स जो किसी बड़े रेस्टोरेंट में जाके खाते हैं उसके पैसे मिलते हैं उन्हें, और वो अच्छा पैसा होता है। खाना खाने का पैसा मिल रहा है, उससे बढ़िया चीज क्या होगी यार जिंदगी में, हाँ या ना, बताओ यार। तो वो आपकी एक स्टेज हो गई जहां पे आपने पहले तो यार 500 प्लस जब वीडियो डालोगे आप कुछ नहीं कमाओगे, यस और नो। हो सकता है शुरुआत के 1-2 साल आपको कुछ ना मिले, घर वालों के इससे गालियां मिलेंगी, बेटा क्या करते रहते हो, इसमें तो बहुत टाइम जाता है। तो मैं अपने घर वालों को ये बोलता था मेरा 10-15 मिनट का वीडियो, उसमें 10-15 मिनट ही लगते हैं। उन्हें ये नहीं बताते थे कि पीछे एडिटिंग लगती है, कभी पीसी रुक जाता है, कभी हैंग हो जाता है तो 4-5 घंटे लग जाते हैं, कभी नेट नहीं मिलता तो 6-7 घंटे भी लग जाते हैं। क्योंकि बैक इन 2015-16 आपको एक मंथ का 1 जीबी मिलता था, पता है, जो अब आपको पर डे मिलता है वो उस टाइम पर मंथ मिलता था। तो एक वीडियो अपलोड करना वाज लाइक भाई साहब अब तो वाईफाई चाहिए ही चाहिए वरना नहीं कर पाएंगे। <laughs> ठीक है, क्या ये चीज क्लियर हुई? अब मैंने कहा एग्जाम्पल मान लेते हैं कि आपके पास आज के दिन 2 मिलियन लोग हैं, या चलो 2 मिलियन आपको बड़ा अमाउंट लगता है क्योंकि 2 मिलियन अचीव करने में यार आज के दिन 4 से 5 साल लगते हैं, अनटिल अनलेस आप बहुत ही ज्यादा लकी हो और एकदम से शूट अप मार गए। कुछ चैनल होते हैं जो शूट अप मार जाते हैं, पर एक जनरल सिनेरियो अगर मैं लूँ, मान लो आपके पास 5 लाख लोग भी हैं, अभी भी वो स्टेज नहीं आई, 2 मिलियन मान लें। मुझे बताओ 2 मिलियन पे अगर आप एक अपना एक रेस्टोरेंट खोल देते हो, क्या मैं बोल सकता हूँ 2 मिलियन स्टेज पे आज के दिन आपके पास जेब में कुछ पैसा है? चवन्नी है ना आपकी जेब में, खुद की चवन्नी है ना? अरे कुछ कुछ कमा रहे होगे ना, उससे क्या तुम एक रेस्टोरेंट स्टार्ट कर सकते हो? हाँ, इतने तो घर वाले भी नहीं देते। हम्म, और मैंने बोला अब क्या आप उसकी मार्केटिंग भी कर सकते हो कि यार फलाना जगह मैंने ये नई चीज खोली है, अगर कोई आना चाहे तो जरूर आना, Bada Restaurant खोला है। बना दिया रास्ता। आप कॉलेज के बाहर तक जब तक जाओगे आप देख रहे होगे आपका हाईएस्ट पैकेज होगा। कैसा लगा? बढ़िया था, मजा आया? कुछ गलत तो नहीं कह रहा ना यार? अब मैंने रास्ता आपको बता दिया, पर 1000 में से एक ही बंदा होगा, और मैं तो चाहता हूँ एक ना हो यार, ठीक है। मैं क्योंकि पूरे इंडिया को थोड़ा ना बता रहे हम ये रास्ता, और कोई क्रिएटर आपको नहीं बताएगा। क्यों बताएं यार, ये, ये वो पत्ता है जो कि क्रिएटर्स ने खुद 3-4 साल मेहनत करके कराया, समझ रहे हो? क्योंकि बैक इन 2015-16 मुझे नहीं पता था कि ऐसा कुछ रास्ता एग्जिस्ट करता होगा, और मुझे छोड़ो बाकी किसी क्रिएटर को नहीं पता होगा कि ऐसा कोई रास्ता एग्जिस्ट करता है। यस और नो? अगर कोई कॉमेडियन है, वो कॉमेडी कर रहा है क्योंकि उसे कॉमेडी पसंद।